जै मातादी आज मैं अपके साथ शेयर करने वाली हूँ श्री वैभव लक्षमी ब्रत का था और ये कथा इस परकार है कमला वेहज शुशील और संतोसी प्रवर्टी की स्तरी थी वैभगवान विश्नु की सची भक्ती अपने पती सोहन लाल के साथ गाउं में रहते उसने और उसके परिवार ने सधा दुख ही जहले थे तब पती पत्नी ने आपस में सलहा की और अपने बच्चों को लेकर एक बड़े शहर में आ गए शहर में आकर सोहन लाल ने एक धावा खोल दिया जिससे अच्छी आमदनी होने लगी यह सब श्री नाराने जी की ही किरपा का फल था जो कमला के आराध्य थे सब कुछ ठीठाक चल रहा था मगर कमला को एक ही दुख था कि जियो जियो उसके घर में धन बढ़ता जा रहा था त्यों तियो उसके पती की लाल सा भी बढ़ती जा रही थी उसने अपने कमाए धन को जुए सट्टे और लाट्रियों में लगाना शुरू कर दिया था कमला अपने पती की लालची परवर्टी से डरा करती थी मौके बे मौके वह उसे समझाती मगर सोहन लाल पर उसके समझाने का कोई असर नहीं होता था वह कहता तुम पागल हो कमला अरे इतने बड़े शहर में आकर भी हमने कोठी कार नहीं बनाई तो धिक कार है हमें गाउं छोड़ने पर जब इश्वर की किरपा होगी तो वह इसी काम में इतनी बरकत दे देंगे कि हम यह सब बना और खरीद लेंगे कमला कहती इश्वर क्या किरपा करेगा करंबीर अपने बल पर ही यह सब प्राप्त करते हैं सोहनला एंकार भरी बाते करता और कमला मन मसोस कर रह जाती सोहनला के कदम दिन बदिन बहकते चले गए उसे जब भी जुए सट्टे या लाटरी में नुकसान होता वह सराब पी कर आता इस परकार उसका धान अपने धंदे की तरफ से हटता चला गया जो डावा कल तक फायदे में चल रहा था वह धीरे धीरे नुकसान देने लगा इसी गम में कभी कभी सोहनला दिन में भी शराब पी लेता था जिस खारण उसकी दुकान पर ग्राकों का आना और भी कम हो गया इस पर भी सोहनला को कोई समझ नहीं आये वह विक्री के पैसों से जुए या लाटरी खेल लेता और शराब पी लेता घर में पैसा देना उसने बिलकुल बंद कर दिया कमला पैसों का जिकर करती तो वह काम मंदा होने का बहाना बना देता दावे का सारा समान एक दुकान से उधार आता था जब दुकांदार को उसके जुए किल्लत और शराब पीने का पता चला तो उसने भी उधार देना बंद कर दिया दावे के कारिगर भी पैसा ना मिलने के कारण काम छोड़कर चले गए नतिजा यह हुआ कि धावे में ताला पड़ गया अब तो घर में फाका होने लगा अब सोहनलाल काम धंदे की तलाश के नाम पर सुभा घर से निकल जाता और साम को ना जाने कहां से सराप पिकर लोटाता था गर में दो मासूम बच्चे और कमला भूग से बिलकते रहते थे उस दिन तो कमला आस पड़ोस से मांगकर बच्चों का पेट किसी परकार भरती रही मगर आज तो पड़ोसी ने भी नजरे फेर ली आकिर कोई कब तक किसी पर दया कर सकता है रात होने पर बच्चे भूग से बिलक बिलक कर सो गए, नशे में दुथ सोहनलाल भी आकर सो गया और बैचारी कमला घर में बने मंदिर के सामने बैटी रात भर आसु बहाती रही उसका फिर्दय बार बार कह रहा था कि हे नाराण जी, यह मुझे किस पाप की सजा दे रहे हैं, आप पर भू मेरे परिबार पर आई संकट को टालो आज मेरे बच्चे भूख से बिलगते हुए ही सो गए, मेरा पती पतवरस्ट हो चुका है, हे लक्षमी पती रक्षा करो मेरे पती को सद्धुद्धी दो इसी प्रकार बिंती करते हुए कब सो गए उसे स्वेम ही पता नहीं चला, सुबह जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि बच्चे सोए पड़े हैं, पती नहाद हो रहा है, कमला उसकी नजरे मिली तो उसने सिर जुका लिया, फिर कपड़े पहन कर खामोसी से बाहर गया, कमला हाथ मुधो कर फिर से अपने नारण जी के मंदिर के सामने जा बैटी, चहरा गुटनों पर टिका लिया और सोचने लगी कि क्या करूं, बचे उटकर नाश्ता मांगेंगी तो क्या जवाब दूँगी, तभी दरवाजे पर दस्तख हुई, सेम हो इसी बहे दरव है, सादू ने कहा धन मेरे घर में, बाबा, अब क्यों मुझे अभागी का उपहास कर रहे हैं, मैं सच कह रहा हूँ बेटी, अपने घर की दिवार पर टंगी नहरण जी की तस्विर के पीछे देख, मा तिरा पुराना बटवा पड़ा है, जिसमें कुछ धन है, और सुन, यदि वच्चों को पिता से कुछ लेना हो, तो उसे मा को मनाना चाहिए, मा स्वैम पिता को मना लेती है, यह ले, सादू ने अपने जूले में से एक पुस्तक निकाल कर कहा, यह है, मा बैभवलक्षमी की वरत कथा की पुस्तक है, तु मा लक्षमी की सरण में चली जा, मा तुझे अवश्य ही किरपा करेगी, और तेरा धन धानने से घर भर जाएगा, मा बैभवलक्षमी की पुस्तक हाथ में आते ही कमला के शरीर में जैसे नहीं शक्ती भराई, वह बोली, बाबा क्या सचमुच मा बैभवलक्षमी मेरी दरिता दूर कर देगी, बेटी जहां बै में आया कि यदि घर में धन है, तो बाबा को खाली हाथ नहीं भीजना चाहिए, मैं अभी उन्हें कुछ दे देती हूँ, ऐसा सोचकर जैसे इसने नचने उठाई तो अवाक रह गई, अभी छन भर पहले ही तो सादू बाबा उसके सामने खड़े थे, मगर अब तो वहां दूर दूर तक उनका पता नहीं था, मगर नारायन, नाराण के शब्द अभी वी उनके कानों में गूँज रहे थे, कमला हत्प्रत सी रहे गई, तो क्या नाराजी मेरे नाराण का संदेश लेकर आये थे, जरूर यही बात है, सोचती हुई कमला तेजी से पलटकर भीतर आ गई उसके शरीर में, जल्दी जल्दी इसने स्नान किया और पुस्तक पढ़ने बैड़ गए, पुस्तक में सबसे पहले उसने ब्रत के नियम पढ़े और यह पढ़कर तो उसकी खुसी का ठिकाना ही ना रहा, मा बैवाल लक्षमी का वरत शुकरवार से आरम किया जाता है, सयोग ही था कि उस दिन शुकरवार ही था, उसने स्नानादी से निर्वित होकर नाराएंजी के सामने ही संकल्प लिया कि बहा मा बैवाल लक्षमी के 21 वरत करेगी, उसके बाद बहा बाजार गई और खाने पीना और पूझा का सामान लेकर आ गई, उसने बच्चों को जगा मा का पूझन किया और प्रातना की, हे मा, नाराण जी की आगया से मैंने आज आपकी शरन ली है, मेरी मनोती पूंड करना मा, मैं के वल इतना चाहती हूं कि मेरे पती को सदबुद्धी आए, वे सबी दुर्गुनों को त्या कर फिर से सदमाग पचलते वे अपना काम करे, जै मां बैभुलक्ष्मी, जै मां बैभुलक्ष्मी, ब्रत कथा कहकर उसने बच्चों को चूर्मा का परसाद दिया, अपने आस प्रोस में बाटा, फिर पती के इंजार में पलके विछा कर बैठ गई, रात आट बज़े उसका पती आया, कमला को यह देकर सुकत आशर कि आज वह नशे में नहीं था, कमला आज तो चमतकार हो गया, इश्वर की क्रपासे कल से ही मेरा ढावा फिर से चालू हो जाएगा, आज लाला ने स्वैम बुला कर कहा कि यदि मैं शराव और जुए गिलाद छोड़ दू तो वह मुझे फिर से आटा डाल आदी उधार दे सरण में हैं, आज मैंने मा बैवलक्ष्मी का व्रत रखा है, मा बैवलक्ष्मी की सभी का मनोकामनाई पूर्ण करती है, एक बार मा जिसके प्रशन हो जाती हैं, उसके जीवन में कभी भी दुख और धरिता की छाया नहीं पड़ती, मगर तुमें यह सब बताया किसने, मेरा मन रुमान्चित हो रहा है, कमला मुझे सब कुछ बताओ, आओ स्वामी आओ, आप भी पहले मा का आशिरवाद ले, कमला उसे मंदिर के समीप ले गई, एक चौकी पस श्रीयंत्र के समक्ष, मा बैवलक्ष्मी की जोद अभी भी जल रही थी, और जल के पात में रखी कटोर में गर का आखरी गहना कमला की नाख के सोने का कील पड़ा था, सोहनलाल जैसे ही माता की जोद के, समक्ष आया, उसकी आखों से अबर अशुधरा बहन निकली और हाँ जोड कर वै बोला, हे मा बैवलक्ष्मी, मैं लोब में फसकर पत ब्रस्ट हो गया था मेरा, मैं बिना मै पतनी के साथ आपके वरत को करूंगा, फिर दोनों ने मिलकर मा बैवलक्ष्मी का प्रसाद कहरें किया, दूसरे दिन सोहनलाल ने अपने दुकान को जाड़ पोचकर साफ किया, और उसके पुराने कारीगार भी वापस आ गए, और दोपैर होते होते डावा पहले की भाती चलने लगा, इसके बाद जब शुकरवार आया तो पती पतनी ने मिलकर मा बैवलक्ष्मी का वरत किया, इस एक साफ़ता में सोहनलाल के घर की इस्तिती तेजी से सुधरने लगी, अब सोहनलाल ने लोग लालच त्याकर सब कुछ मा की मरची पर छोड़ दिया, इसी परकार एक इसमा शुकरवार आया तो दोनों ने अपने सगे समन्दियों को बुला कर कथा कही, साथ करन्याओं का पूजन कर उन्हें बोजन कराया और उन्हें बैवलक्ष्मी वरत कथा की, एक एक कुस्तक भेट की, इसके अत्रिक उन्होंने 101 प्रतियां सभी सरधालों में भी बा अपतों की मन की मुरादें पूरी करना, अपनी शरण में आय की रक्षा करना, सब को सुक्समर्धी, धन धाने और संतान देना और इस प्रकार बैवलक्ष्मी की वरत कथा समाप्त हुई